Welcome दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेके आया हूं आज जो अपन जो पढ़ेंगे वो बिहार CHO के लिए काफी महत्वपूर्ण है, यानी कि बिहार CHO में यहाँ से एक या दो से अधिक क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और ये हर CHO के एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, यहाँ तक कि ANM के एग्जाम के लिए भी काफी महत्वपूर्ण है। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों देखते हैं अपने आगे क्या है टॉपिक में। अगर दोस्तों आप हमारी एप्लीकेशन यानी कि हमारे health tips medical knowledge YouTube channel की एप्लीकेशन है HTMK academy के नाम से आपको गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी। आप वहां से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं और अपने फोन में इंस्टॉल भी कर सकते हैं। यहां से हमारे वीडियोस को आप बिल्कुल असेस कर सकते हैं। इसके साथ साथ में यहाँ पर जो टेस्ट होते हैं टेस्ट को आप ज्वाइन कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज आपको मिलेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है बिहार CHO के लिए। तो चलते हैं अपन देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करेंगे अपन, यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट से अपन पढ़ेंगे। बात करें यहाँ पर, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है health minister of Bihar. Bihar का हेल्थ मिनिस्टर का नाम क्या है? श्री मंगल पांडे। ध्यान रख लेना, यह बिहार का हेल्थ मिनिस्टर का नाम है श्री मंगल पांडे। यहाँ पर benefits of chief minister kala azar राहत योजना, ठीक है, ये बिहार की स्कीम है, ठीक है। बेनिफिट्स ऑफ चीफ मिनिस्टर काला आजार राहत योजना, जो काला आजार राहत योजना है उसके अंदर कितना बेनिफिट्स होता है, तो इसके अंदर कितना होता है, तीन सौ रुपए पर डे का, ठीक है, तीन सौ रुपए पर डे देता है किसमें, काला आजार स्कीम के अंतर्गत। और यहाँ पर given under ASHA chief minister राहत योजना फिफ्टी रुपीज, ठीक है, एवरी पेशेंट। यहाँ पर प्रत्येक पेशेंट के ऊपर अगर ASHA ने अगर उस पेशेंट को लेकर हॉस्पिटल में एडमिट कराती है तो उसको भी पचास रुपए इसमें मिलता है। और पर पेशेंट का यहाँ पर एक तीन सौ रुपए दिया जाता है किसमें, काला आजार राहत योजना के अंतर्गत। यहाँ पर एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है आपसे, which application developed for COVID nineteen infection by Bihar Bihar government, ठीक है, कोविड नाइनटीन इन्फेक्शन के लिए बिहार गवर्नमेंट ने कौन सी एप्लीकेशन को डेवलप किया है, तो जो बिहार गवर्नमेंट है उन्होंने जे के डी, ठीक है, जे के डी एम एम, ठीक है, ये एप्लीकेशन का नाम ध्यान रख लेना, एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे, जे के डी एम एम इस एप्लीकेशन को डेवलप किया है किसने, बिहार गवर्नमेंट ने। यहाँ से आप जो इन्फेक्शन है यानी कि जो आप यहाँ पे हॉस्पिटल्स, ठीक है, वैक्सीनेशन और इनकी जानकारी यहाँ से आप ले सकते हैं जे के डी एम एम एप्लीकेशन से। नेक्स्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, How many rupees per to vasectomy patient, ठीक है, यानी कितना रुपए पे किए जाते हैं, हाउ मेनी रुपीज पे, ठीक है, ध्यान रखना पे, ठीक है, how many rupees pay to vasectomy patient. अगर कोई नसबंदी कराता है, कोई मेल अगर नसबंदी कराता है तो उसे कितने रुपए दिए जाते हैं, तो उसे ग्यारह सौ रुपए उसे दिए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कोई वेसेक्टोमी कराता है तो उसे कितना रुपया दिया जाता है, तो उसे ग्यारह सौ रुपए दिए जाते हैं। यहाँ पर एक और क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, महिला नसबंदी ऑपरेशन के समय कितने समय बाद फॉलो अप कराना करना चाहिए, ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इंग्लिश में अगर बात करें अपन, how many days after tubectomy should should the follow up, ठीक है, यानी कितने समय बाद उसको फॉलो अप कराना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर पहला फॉलो अप होता है वो अड़तालीस घंटे के अंदर होता है, उसके अंदर ASHA और ANM द्वारा होता है, ठीक है, ध्यान रख लेना। ये यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि जो पहला फॉलो अप है, किसी महिला ने मान लो ट्यूबेक्टोमी करवाया है तो कितने समय बाद उसको उसका फॉलो अप चेक करने के लिए जाना चाहिए, तो उसके 48 घंटे के अंदर ASHA जो सहयोगिनी है, ASHA सहयोगिनी और ANM के द्वारा वहां पर फॉलो अप करना चाहिए, ठीक है। और दूसरा फॉलोअप की बात करें तो दूसरा फॉलोअप सर्जरी के सात दिन बाद, ध्यान रख लेना कितने दिन बाद, सेवन डेज। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं CHO exam और ANM एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो पहला फॉलोअप कितना हो गया, इसमें तीन फॉलोअप होता है, कितना होता है, पहला फॉलोअप, पहला फॉलोअप कब हो गया अपना, पहला फॉलोअप हो गया forty eight days, sorry forty eight hours, ठीक है, फोर्टी एट आवर्स। दूसरा फॉलोअप कब हो गया, दूसरा फॉलोअप है सेवन डेज, ठीक है, seven days after after delivery, ठीक है, सॉरी आफ्टर ट्यूबेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी, ठीक है, आफ्टर ट्यूबेक्टोमी। फिर इसके बाद में बात करें अपन तीसरा फॉलोअप कब करना है, one month, one month, one month after after surgery, ठीक है, वन मंथ आफ्टर सर्जरी, ये तीसरा फॉलोअप करना है, ठीक है। किसमें करना है ये, ये करना है ट्यूबेक्टोमी में, ध्यान रखना किसमें करना है, ट्यूबेक्टोमी में, जो ट्यूबेक्टोमी है उसके अंदर करना है, ठीक है, तीन फॉलोअप। तो ये यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। इसके बाद बात कर लेते हैं और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रसव के पश्चात कितने समय बाद नसबंदी करा दी है तो उसे पीसीएस कहते हैं, ठीक है, पीपीएस कहते हैं, ध्यान रख लेना पीपीएस, ये आपसे शॉर्ट टर्म पूछा जा सकता है। तो प्रसव के समय कितने कितने समय बाद नसबंदी करा दी है तो उसे पीपीएस कहते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। पीपीएस का मतलब क्या है, पीपीएस का जो फुल फॉर्म है, अगर पीपीएस की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होगा postpartum postpartum partum sterilization, sterilization, ठीक है, ध्यान रखना पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन, ये आपसे नई टर्म है, इसके बारे में पूछा जा सकता है, फुल फॉर्म के बारे में पूछा जा सकता है। तो सात दिन के अंदर अंदर, ठीक है, यानी कि डिलीवरी से सात दिन के अंदर अंदर, जैसे कि पीपीएस यानी कि पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन, यानी कि जैसे ट्यूबेक्टोमी करवाना, उसे कहते हैं अपन पीपीएस। ध्यान आ गया आपको। चलो बात कर लें नेक्स्ट पॉइंट, प्रसव के बाद पोस्टपार्टम, ठीक है, यानी प्रसव के बाद यानी पोस्टपार्टम परिवार नियोजन व पोस्टपार्टम आईयूसीडी।
में कितनी प्रोत्साहन राशि दी जाती है? क्वेश्चन पूछा जा सकता है कितनी प्रोत्साहन राशि दी जाती है अगर पीपीआईयूसीडी किया है तो, यानी कि पोस्टपार्टम इंट्रायूट्राइन डिवाइस अगर लगवाया है तो कितनी पोस्टपार्टम, ठीक है, पोस्टपार्टम इंट्रायूट्राइन डिवाइस, ठीक है, पीपीआईयू, ठीक है, PPIUCD postpartum intrauterine contraceptive device अगर मान लो ये लगाया है तो कितनी राशि दी जाती है। देखो इसमें क्या होता है कि ASHA को 150 रुपए दिए जाते हैं, ठीक है, प्रति लाभार्थी। जैसे जितने मान लो ASHA कितने कैंडिडेट लेके आए उस हिसाब से एक लाभार्थी के ऊपर उसको दिया जाता है, कितना दिया जाता है उसको, एक लाभार्थी के ऊपर उसको दिया जाता है 150 रुपए, ठीक है। इसके बाद में 300 रुपए किसको दिया जाता है, जो पेशेंट है, यानी कि जो पेशेंट है जिसने लगवाया है उसको 300 रुपए दिए जाते हैं। और इसके बाद में बात करें अपन सेवा प्रदाता, यानी जिसने लगाया उसको प्रति एक के ऊपर 150 रुपए दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये इस स्कीम के अंतर्गत यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, मिनी लेप किस प्रकार का परिवार नियोजन का तरीका है, तकनीक है, ठीक है। मिनी लेप जो है किस प्रकार का परिवार नियोजन की तकनीक है, तो ये किस प्रकार का है, परमानेंट स्टेरिलाइजेशन। जो मिनी लेप होता है वो एक तरह से परमानेंट स्टेरिलाइजेशन होता है, यानी एक तरह से इसमें क्या होती है, जो आ, क्या होती है इसमें फेलोपियन ट्यूब होती है उसे क्या कर दिया जाता है, जो फेलोपियन ट्यूब होती है उसे क्या कर दिया जाता है, कट कर लिया जाता है, ठीक है। जो फेलोपियन ट्यूब होती है उसके अंदर क्या लगा दिया जाता है, ऐसे कट लगा दिया जाता है। तो ये परमानेंट क्या है, परमानेंट स्टेरिलाइजेशन कौन, मिनी लेप ऑपरेशन, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पीएएस का फुल फॉर्म है परिवार नियोजन में, ठीक है, ध्यान रख लेना, परिवार नियोजन में पीएएस का फुल फॉर्म क्या है, तो पीएएस का फुल फॉर्म क्या है, पोस्ट पोस्ट अबॉर्शन, ठीक है, अबॉर्शन, ठीक है, पोस्ट अबॉर्शन स्टेरिलाइजेशन, ठीक है, पोस्ट अबॉर्शन स्टेरिलाइजेशन। अगर किसी का अबॉर्शन हो गया और उसके बाद में उसको स्टेरिलाइजेशन करवाना है तो उसे कहते हैं अपन पीएएस, ठीक है। तो ध्यान रख लेना, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पीएएस का मतलब क्या है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, यहां पर ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है, कॉपर 335, ठीक है, आईयूसीडी, ठीक है, इंट्रा इंट्रायूट्राइन डिवाइस, ठीक है, आईयूडी या फिर इंट्रायूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस कितने समय तक कार्य करती है, तो कितने समय तक कार्य करती है, ये करती है फाइव ईयर्स तक, ध्यान रख लेना कितने तक करती है, ये करती है फाइव ईयर तक। ये राजस्थान सीएचओ के रा, राज सीएचओ में भी पूछा हुआ था ये क्वेश्चन, तो ये करती है पांच साल तक, ठीक है। और कॉपर कॉपर टी थ्री एट्टी कितने समय तक कार्य करती है, तो ये करती है दस वर्ष तक। इसके ऊपर भी स्टार लगा लेना, ये एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये ये पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम के अंदर, इंट्रायूट्राइन डिवाइस लगवाने के कितने समय पर पहली जांच के लिए जाना चाहिए? यानी कि अगर किसी पेशेंट ने अगर इंट्रायूटेराइन डिवाइस लगा ली है तो कितने समय बाद उसकी जांच के लिए जाना चाहिए? तो यहाँ पर जो या तो चार सप्ताह या फिर पहली माहवारी के बाद में उसको चेकअप कराने के लिए जाना चाहिए। चेकअप चेकअप कराने के लिए उसे अब जाना चाहिए ताकि वहां पर कोई ब्लीडिंग या फिर कोई ऐसी कोई या एक्सपल्जन तो नहीं हो गया है, ठीक है। इस चीज को चेकअप कराने के लिए पहला जाना चाहिए उसको चार सप्ताह, और दूसरा या फिर अपन बात करें या तो चार सप्ताह बाद या फिर पहली माहवारी, जैसे पहली बार लगवाया उसके बाद में माहवारी आई है उस उस टाइम पे वहां पर चेकअप कराने के लिए जाना चाहिए। बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। पहली जांच में यदि कोई परेशानी नहीं हो, ठीक है, परेशानी नहीं हो, ठीक है, परेशानी नहीं हो तो छह महीने बाद और फिर साल भर में एक बार जांच करवाना चाहिए, ठीक है। यानी कहने का मतलब पहली बार तो कब हो गया, फर्स्ट मंथ पे, ठीक है, एक पहले मंथ पर, फिर इसके बाद में छह महीने पर, ठीक है, इसके बाद में फिर ये दोनों होने के बाद में फिर एक साल में एक बार। ध्यान रख लेना, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कितनी बार जानी चाहिए, तो साल में एक बार। अगर किसी ने आईयूसीडी लगा रखा है तो वन ईयर में एक बार उसको चेकअप के लिए जरूर जाना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रसव के इंट्रायूट्राइन डिवाइस लगाने का सबसे उपयुक्त समय है, ठीक है, प्रसव के पश्चात, ध्यान रखना प्रसव के पश्चात, ये है प्रसव के पश्चात, यानी कि आफ्टर डिलीवरी के बाद में इंट्रायूट्राइन डिवाइस लगाने का सबसे अच्छा उपयुक्त समय कौन सा है, तो यहाँ पर सबसे उपयुक्त समय कौन सा है, 48 आवर। ध्यान रख लेना 48 आवर, यानी कि जब डिलीवरी हो गई है, आफ्टर डिलीवरी के बाद में, आफ्टर डिलीवरी के बाद में कितना है, 48 आवर, जो 48 आवर का जो टाइम्स होता है ये सबसे उपयुक्त होता है किसके लिए, इंट्रायूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस लगाने के लिए। बात कर लेते हैं नेक्स्ट, ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है, स्तनपान कराने वाली महिलाओं को गर्भ निरोधक गोलियां कब से लेना चाहिए? यानी कि जो ब्रेस्ट फीडिंग करा रही है उन महिलाओं को गर्भ निरोधक गोलियां कब से लेना चाहिए, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो छह माह बाद, प्रसव के छह महीने बाद में गर्भ निरोधक गोलियां लेना चाहिए, इसके पहले गर्भ निरोधक गोलियों को नहीं लेना चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कौन सी गर्भ निरोधक गोलियां सरकार के द्वारा मुफ्त में दी जाती है, यानी कौन सी ऐसी जो गर्भ निरोधक गोलियां जो गवर्नमेंट के द्वारा फ्री में दी जाती है, तो यहाँ पर सही आंसर है वो है माला एन। ध्यान रख लेना कौन सी है, माला एन, ये एक ये जो गवर्नमेंट के द्वारा फ्री दी जाती है। आपातकालीन गर्भ निरोधक, ठीक है, आपातकालीन गर्भ निरोधक या इजी पिल, ठीक है, असुरक्षित संभोग के कितने समय के अंदर ले लेनी चाहिए, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, यानी कि how many times the emergency contraceptive should be taken, तो कितने टाइम में ले लेना चाहिए, तीन दिन, ध्यान रख लेना कितने दिन, या फिर तीन दिन, ठीक है, थ्री डेज या फिर सेवेंटी टू आवर्स, ध्यान रखना कितना, या तो थ्री डेज या फिर सेवेंटी टू आवर्स।
नेक्स्ट ये काफी इंपॉर्टेंट है, गर्भ निरोधक इंजेक्शन एमपीए, दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, ये कितने समय के अंतराल में लगाया जाता है, इसको कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि जो एमपीए जो इंजेक्शन है, एमपीए, ठीक है, एमपीए जो इंजेक्शन है यानी कि इसको कितने समय के अंतराल में लगाया जाता है, ठीक है। तो ये अंतरा के नाम से भी आता है, ध्यान रख लेना कौन से के नाम से आता है, ये अंतरा, जो अंतरा होता है अंतरा के नाम से भी आता है एमपीए इंजेक्शन। इसमें इसका फुल फॉर्म भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। एम, एम का मतलब होता है मेड्रोक्सी, मेड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है, मेड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन एसिटेट, ध्यान रखना एसिटेट, ये ये होता है इसका पूरा full form, medroxy progesterone acetate MPA, ठीक है। तो इसको तीन महीने में एक बार लगाना चाहिए, कितना कितने में लगाना चाहिए, तीन महीने में एक बार। नेक्स्ट पूछा पूछा जा सकता है आपसे गर्भ निरोधक सेंटोक्रोमेन, ठीक है, ध्यान रख लेना कौन सा, सेंटो सेंटोक्रोमेन, ध्यान रख लेना सेंटोक्रोमेन, ठीक है, सेंटोक्रोमेन, ठीक है, सरकार के द्वारा मुफ्त में दी जाती है, यानी कि सेंटोक्रोमेन जो टेबलेट है गवर्नमेंट के द्वारा मुफ्त में दी जाती है वो कौन सी है, तो कौन सी है वो, यहाँ पर कौन सी है फ्री में कौन सी दी जाती है, वो है देखो फ्री में दी जाती है, उसका नाम है छाया। ध्यान रख लेना ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है, एक ये छाया टेबलेट है, ठीक है, छाया टेबलेट है, छाया और सहेली, ध्यान रख लेना, एक तो सहेली, सहेली, ठीक है, और छाया। तो जो छाया होती है गवर्नमेंट के द्वारा क्या है, फ्री में दी जाती है, जबकि जो सहेली होती है ये कहाँ पे मिलती है, मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है, ये ध्यान रख लेना, मार्केट में अवेलेबल है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि जो गवर्नमेंट के द्वारा कौन सी कॉन्ट्रासेप्टिव है जो फ्री में दी जाती है, तो वो है छाया, और मार्केट में फ्री में अवेलेबल है वो है, सॉरी मार्केट में जो मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल है वो है सहेली, ठीक है। बात कर लेते हैं इसको डिटेल में समझ लेते हैं। देखो छाया क्या है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है। अभी जो जो एचपीएसएससी का जो एग्जाम था उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा हुआ था कि छाया क्या है, ठीक है। तो ये एक तरह से गर्भ निरोधक गोली है इस जिसमें कोई हार्मोन नहीं होता, ध्यान रख लेना ये कौन सी है, non steroidal, non steroidal डल and non hormonal, non hormonal null, ठीक है, नॉन स्टेरॉइडल और नॉन हार्मोनल है, इसमें कोई हार्मोन नहीं होता है। इसका उपयोग दूध पिलाने वाली एवं दूध नहीं पिलाने वाली महिलाओं के बच्चों के बच्चों में अंतर रखने के लिए सुरक्षित रूप सुरक्षित विकल्प के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इससे पहले तीन माह, देखो इसे, ठीक है, इसे कैसे लेना है, अब ये आप काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर स्टार लगा लेना। इसे कैसे लेना है, तीन माह में पहले, ठीक है, पहले तीन माह में सप्ताह में दो बार, यानी कि जो तीन महीने होते हैं, तीन महीने में जो पहले तीन महीने पहले क्या लिखना, वीक्स में, ठीक है, पहले तीन महीने का पहले में, ठीक है, ठीक है, वीक्स में दो बार, ठीक है, सप्ताह में दो बार, उसके बाद सप्ताह में एक बार, उसके बाद क्या लेना है, फिर सप्ताह में एक बार, ठीक है, पहले सप्ताह में कितना लेना है, सप्ताह में दो बार लेना है, फिर सप्ताह में एक बार उसे लेना है, कितने, एक महीने तक, ठीक है, पहले तीन माह के, ठीक है, तीन माह के पहले सप्ताह में, ठीक है। तो ये इस प्रकार से इसे ले सकते हैं। समझ में आ गया होगा आपको। कहने का मतलब ये जो टेबलेट होती है इसको क्या है कि तीन महीने में एक महीने की बात करें अपन तो पहले जो सप्ताह होता है उसमें एक सप्ताह में सात बार लेना है, फिर बाकी जो तीन सप्ताह बचे हैं यानी कि एक महीने में कितने सप्ताह होते हैं, चार सप्ताह होते हैं, तो पहले सप्ताह में कितना लेना, एक सप्ताह में दो बार लेना है, फिर जो बाकी बाद में जो तीन सप्ताह बचे हैं उनमें हर सप्ताह में एक लेना है, इसके बाद में फिर तीन महीने तक नहीं लेना है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया हो। बाजार में ये सहेली के नाम से भी उपलब्ध है, ठीक है, ये जो बाजार में ये सहेली के नाम से उपलब्ध है, तो यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन कंटेंट ऑफ माला एन। ये क्वेश्चन अभी एचपी जो एचपी एसएससी का जो एग्जाम था उसके अंदर ये क्वेश्चन पूछा हुआ था। इसके अलावा AIIMS में भी ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, AIIMS के एग्जाम के अंदर भी, कि जो माला एन है उसके अंदर क्या होता है। तो माला अंदर के एन के अंदर क्या है, लोवेन लोवेन लो, लेवनजोस्ट्रॉल जो, ठीक है, लेवनजोस्ट्रॉल 0.5 mg होता है और एथाइल एस्ट्रोडाइल कितना होता है, 30 mg होता है। तो ये ध्यान रख लेना, ये क्वेश्चन पहले भी पूछा हुआ है, ये AIIMS के अंदर भी पूछा हुआ है, तो इसका ध्यान रख लेना कि माला एन के अंदर क्या होता है, ठीक है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं अपन, गर्भ निरोधक गोलियां कब प्रारंभ की जाती है, ठीक है। ये ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि when started of the oral contraceptive, जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव उसे कब स्टार्ट किया जाता है, तो पांच महीने सॉरी माहवारी के पांचवें दिन से, यानी कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल के मेंस्ट्रुअल साइकिल के कहां से, फिफ्थ दिन से, ठीक है, पांचवें दिन से स्टार्ट की जाती है। कौन को, जो गर्भ निरोधक जो गोलियां होती है जिसे ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव को, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। आदर्श दंपति योजना किससे संबंधित है, तो आदर्श दंपति योजना किससे संबंधित है, परिवार नियोजन से। इस योजना के अंतर्गत नव दंपति के दो साल के बाद पहला बच्चा होता है तो ASHA को पांच सौ रुपए प्रोत्साहन राशि दी जाती है। कहने का मतलब जो आदर्श दंपति योजना है इसमें क्या होता है, जो ASHA होती है, ASHA को क्या है मोटिवेट किया जाता है। ASHA जो नए जिनकी नई मैरिज हुई है उनको मोटिवेट करते हैं कि जो पहला वाला बच्चा है उसको आप क्या है पहले वाले बच्चे को दो साल बाद ही करें, ठीक है। अगर वो दो साल बाद होता है तो ASHA को पांच सौ रुपए इसके अंदर प्रोत्साहन राशि दी जाती है, ठीक है। तो इसे कहते हैं आदर्श दंपति योजना। नेक्स्ट, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम आरबीएसके के अंतर्गत किस उम्र के बच्चे आते हैं, यानी कि जो आरबीएसके जो प्रोग्राम है इसके अंदर इसमें किस उम्र के बच्चे आते हैं, तो यहां से किस उम्र के बच्चे आते हैं, जन्म से 18 साल तक, ठीक है, जन्म से 18 साल तक के बच्चे आते हैं। और इसके अंदर में 29 जो डिजीज है, ठीक है, 29 डिजीज अभी तो काफी इंक्रीज कर दिया इनको, 29 जो मैक्सिमम जो जो 29 डिजीज है यानी कंजेनाइटल अबनॉर्मलिटीज है, इनको असेसमेंट किया जाता है, ठीक है, कम्युनिटी के अंदर इनका असेसमेंट किया जाता है, ठीक है। तो जो आरबीएस के जो कार्यक्रम है इसमें जन्म से 18 वर्ष तक के बच्चे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, जेएसएसके, ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से अभी जो MP CHO में भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, MP CHO के अंदर जेएसके, ठीक है, ध्यान रख लेना, यहाँ पे पढ़ना है जेएसएसके जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया, ठीक है, कब प्रारंभ किया गया, तो इसे 1 जून 2011 को प्रारंभ किया गया। किसको? जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम को, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते अपन, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जेएसवाई जननी सुरक्षा योजना कब प्रारंभ की गई? तो जननी सुरक्षा योजना कब प्रारंभ की गई? 12 अप्रैल 2005 को जननी सुरक्षा योजना प्रारंभ की गई। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार में मातृत्व मृत्यु दर कितनी है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, काफी इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना। एमएमआर, ठीक है, एमएमआर की बात करें अपन, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट कितनी है, तो कितनी है यहाँ पर बिहार के अंदर 149, ध्यान रख लेना 149 1 लाख डिलीवरीज के ऊपर, जो 1 लाख जो डिलीवरीज होती है उसके ऊपर कितनी है 149 है, ध्यान रख लेना, इसके ऊपर स्टार लगा लेना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो है प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, ठीक है, पीएमएसएमए के अंतर्गत किस दिन गर्भवती महिलाओं की मुफ्त में जांच की जाती है? यानी कि जो प्रधानमंत्री मातृ सुरक्षित जो अभियान है इसके अंतर्गत किस दिन गर्भवती महिलाओं की फ्री में जांच की जाती है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। महीने के प्रत्येक 9 तारीख को, जैसे कोई भी महीना, जैसे मान लो अगस्त है, ठीक है, अगस्त है, तो इसके महीने की कौन सी 9 तारीख, जो 9 तारीख आती है, तो ऐसे कोई भी महीना है उसकी 9 तारीख को फ्री में जांच की जाती है, किसकी? गर्भवती महिलाओं की। नेक्स्ट क्वेश्चन की काफी इंपॉर्टेंट आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भारत की वर्तमान में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कितनी है? तो वर्तमान में जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है वो है 28.3, ठीक है, 28.3 है, इसके पहले 29 थी, ठीक है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट अभी 28.3 है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, बिहार इन्फेंट, ठीक है, बिहार इन्फेंट मोर्टेलिटी, ठीक है, ध्यान रखना मोर्टी मोर्टेलिटी, ठीक है, Bihar infant mortality rate rate is, ठीक है, Bihar infant mortality rate is, तो कितनी है 32, ध्यान रखना कितनी है 32 है किसकी, बिहार की, जो बिहार इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है वो कितनी है 32 है, तो इसके ऊपर स्टार लगा लेना, काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर।
तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों इन जो पॉइंट है इनको आप अच्छे से देख लेना, एक बार अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ से अगर आपके एक या दो से अधिक क्वेश्चन पूछे, पूछ लिए जाते हैं तो निश्चित ही आपको सफलता मिल जाएगी, क्योंकि बिहार CHO का जो एग्जाम है वो 50 अंक का एग्जाम है, ठीक है, यानी सॉरी अंक 100 है लेकिन क्वेश्चन 50 है। ये अगर आपके अगर इसमें से दो क्वेश्चन भी आपके आ जाते हैं और वो क्वेश्चन सोल्व हो जाते, सही हो जाते हैं आपके, तो आपके लिए काफी बेनिफिट मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।